देर तुडेंट्स हम लोग चलिया चलते हैं क्लास नाइन्थ के मैथ सब्जेक्ट को पढ़ते हैं C.V.A.C. N.C.R.T. से ठीक है C.V.A.C. बोड़ो वाले एनिक English Medium में क्लास नाइन्थ के मैथ सब्जेक्ट को N.C.R.T. के बुक से पढ़ते हैं जैसा कि हम लोग पिछले क्लास में 1.3 का थियोरी पढ़ रहे थे हैं कि आखिर किसी भी repeating जो non-terminating decimal है उसको हम लोग कैसे convert करते हैं rational नंबर में देख्या है P by Q के form में कैसे change करते हैं तो चलिए आईए आज हम लोग सब चीज सिखने के बाद NCRT 9 के maths के exercise 1.3 को discuss करते हैं exercise 1.3 में क्या क्या question क्या बोल रहे हम पहले question से discuss करेंगे पहला question यह बोल रहे write the following in a decimal form and say what kinds of decimal expression इच नव यह पहला question यह बोल रहे है कि जितने भी questions दिया हुआ है उसमें आप बताईए कि किस तरह का decimal है यह यह आपको पताना है ठीक है तो इस question को करने के लिए आपको सबसे पहले divide करना होगा अगर divide करने के बाद अगर remainder अगर zero हो जाएगा तो हम लोग बोलेंगे कि उसका जो decimal है वो repeating है या फिर non repeating है तो पहला question क्या बोल रहे है आपके पास book है तो आप book निकाल लेजिए और फिर आप questions को देखिए कि क्या बोला जा रहे है तो पहला question बोल रहे है और write the following decimal decimal में बोल रहे है तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे पहला question क्या है तो पहला question 36 बटा 100 है ठीक है तो आप करिएगा क्या 36 को 100 से divide किजेगा 36 को हम लोग 100 से divide करेंगे तो जब 100 से divide करेंगे तो यहां तो divide होगा नहीं तो नहीं होगा तो एक point देकर एक 0 बना लेंगे यानि कि कोई भी divider है आपको divide करना है ठीक है और divide करते करते अगर remainder 0 बच जाएगा तब आप उसको बोल दिजेगा कि यह यह क्या है non-terminating है तो non-terminating और terminating का पहचान करना है तो अब हम लोग किसको बोलेंगे non-terminating किसको बोलेंगे terminating तो हम उसको पढ़े है तो यहां पर 360 यहां पर कितना बार मिलाएगा 300 हो जाएगा और 300 का जो remainder बनेगा वो 60 बनेगा ठीक है अब तो divide नहीं लेगेगा तो यहां पर point जब दे दिये है तो एक और 0 दे सकते है तो अब 106 जा 600 बन गया तो आप देख पार होंगे कि यहां पर remainder कितना बन गया 0 घटाएगे तो 0 बनेगा 600 में से 600 घटाएगे तो तो इसलिए बोलेंगे So 36 by 100 is terminating decimal Terminating decimal यानि कि terminating decimal कब कहलाता है जब हम लोग divide करते करते अगर remainder 0 आ जाता है तो तो इस तरीके से आप भाग लगा कर पहला question यहीं बोल रहा है कि आप पहचानी है कि कौन terminating decimal है कौन non-terminating है मतलब कि किस तरह का decimal है चलिए पहला का B question कि तरह बढ़ते हैं आगे पहला है एक बटा 11 ठीक है तो अब की बार क्या करना है आपको एक में 11 से डिवाइड करना है तो 11 एक में 11 से आप डिवाइड किजिए तो एक में 11 से डिवाइड किजिएगा तो पहले point देंगे तो यहाँ पे तो 0 होगा अभी भी डिवाइड नहीं हो रहा है यहाँ पे अभी भी डिवाइड नहीं हो रहा है तो अभी भी डिवाइड नहीं हो रहा है तो अब यहाँ पे आप 0 दीजिए तो यहाँ भी 0 देना पड़ेगा ठीक है अब 11, तो इसको 9 बार में लगाएंगे, तो 99 होगा, फिर कितना बच रहा है, एक, तो एक point के वज़ा से, एक point के वज़ा से तो 0 देना ही दे रहा है, एक चुकि point हम पहले दे दिये, तो वहाँ पे 0 देंगे, अब चुकि आप ये देखिए, अभी भी divide नहीं हो रहा है, तो एक यहाँ पे भी 0, और एक यहाँ पे भी 0, तो अब फिर से लगाएं, 11 से 9 बार में, तो कितना आ रहा है, 99, फिर एक reminder बचेगा, तो चुकि एक बार point दिये हैं, तो उसके लिए तो एक 0 तो हम लोग को बैठाना है, क्यों, क्योंकि भाग नहीं लग रहा है, अच्छा, अ 11, 99, फिर से एक आ रहा है, फिर से अगर ऐसा करते जाएंगे, तो यह हमें कटेगा नहीं, और हमेसा reminder कितना बचेगा, एक बचेगा, यानि कि यहाँ पे लिखेंगे, चुकि 1 by 11 का जो value आया, वो कितना आ रहा है, देखिए, 0.09, 0909, यह सब आते जा रहा है, यानि हम इसक लिख सकते हैं, 0.09 का रेकरिंग, क्यों 0.09 का रेकरिंग, क्योंकि, दोनों का रेकरिंग इसलिए किये, क्योंकि 090909 रिपीट हो रहा था, इसलिए 1 by 11 का जो value है, ओ, 0.09 का रेकरिंग हो गया, इसलिए हम बोलेंगे, so, it is, it is का मतलब कौन, 1 by 11 is non-terminating decimal, non-terminating decimal, तो इस तरी इसलिके से हम लोग इसका बनाने का यही तरीका है, चलिए अगले question की तरह बढ़ते हैं, पहला का c number, कि पहला का जो c number question है, उसको हम लोग solution कैसे करेंगे, c number में question है, 4 integer 1 by 8, तो जब इस question को आप करना चाहते हैं, convert, तो आप पहले convert किजिए, 8 को 4 से गुना करते है, 8 का 32, औ यानि पहले आप इसको इस condition में बना लेजे, और फिर आपको divide करना है, और divide करके, आप पता कर लेजे, कि यहाँ पर यह terminating है, कि non-terminating, चलिए, तो अब हम लोग फिर से क्या करेंगे, इसको divide करना है, तो divide करते हैं, 33 को divide करना है, 8 से, तो यहाँ से तो आप देख पारेंगे 84 का 32, तो यहाँ पर घटाएंगे तो कितना बचेगा, 1, अब 1 बचेगा, तो अब तो divide नहीं होगा, तो यहाँ पर देंगे point, तो point के वज़े से 0 आया, तो 8 बंजा कितना हुआ, 8, फिर घटाएंगे तो कितना हुआ, 2, अब फिर से divide नहीं लग रहा है, तो चुकि 1 point दे दिये हैं, तो हम लोग उसके वज़े से 1 0 बठाएंगे, 8 दुना का कितना लगेगा, 16, फिर कितना बचेगा remainder, 4, और 4 से 1 point वज़े से यहाँ पर 0, तो 8 पंचे कितना, 40, तो आप देख पा रहे होंगे, कि यहाँ पर कितना आ रहा है, 0, तो हम बार-बार बोल रहे हैं, कि जब remainder अगर 0 आ जाए, remainder बराबर अगर 0 आ जाए, तब हम उसको बोलते हैं, terminating, ठीक है, अगर remainder 0 नहीं आता है, तब हम उसको बोलेंगे non-terminating, तो आप इसके निचे लिख दिजिएगा, So, 4 integer 1 by 8 is terminating decimal, यह कौन सा decimal है, तो terminating decimal है, ठीक है, तो आपको हम इस तीन question से, यहने कि पहला में total 5 question है, yes sorry, 6 question है, ठीक है, अब इस 6 question को आपको खुद से try करना है, कि कौन terminating है, कौन non-terminating है, यूँ बोले, तो D वाला जो सवाल है, हम सवाल लिख देते हैं, 3 by 13 है, 3 by 13, E वाला जो सवाल है, वो कैसा बोल रहे है, 2 by 11, एफ वाला जो सवाल है, वो बोल रहे है, 3 by 29 by 400, यह है, तो आप इसको खुद से भी divide कर सकते हैं, और खुद से भी पता कर सकते हैं, कि यह terminating है, कि non-terminating है, फिलाल यह जो question हम छोड़ रहे है, इसको आपको खुद से try करना है, और बनाना है, कि कौन terminating है, कौन non-terminating है, फिलाल अगले question की तरह बढ़ते हैं, हम लोग question number 2, ठीक है, question number 2 क्या बोल रहे है, कि 1 by 7 का value given है, दूसरा सवाल बोल रहे है, कि आपको एक बटा, आपके पास book है, तो book सामने रख लिजे, questions को, क्योंकि हम question यहाँ note नहीं कर रहे है, सिर्फ solution कर रहे है, exercise 1.3 का, तो question number 2 बोल रहे हैं, कि 1 by 7 का जो value है, वो value दिया हुआ है, कितना, तो 0.142857, 1,42857, ठीक है, 1 by 7 is equal to 0.4142857 का रेकरिंग दिया हुआ है, तब आपको बोला जा रहे है, कि 2 by 7 का value निका लिए, 2 by 7, 3 by 7, 4 by 7, 5 by 7, ठीक है, 6 by 7 का value क्या क्या हो सकता है, यानि कि जब सवाल में, 1 by 7 का value इतना दे दिया, तो हमें 2 by 7, 3 by 7, तो चुकी, आप लिखेगा यहाँ पर, कि 1 by 7 का मतलब क्या है, तो 1 by 7 का मतलब यह है, कि 0.142857, 142857 हर बार repeat होगा, यानि कि ऐसे, 142857, फिर से, 142857, फिर से, 142857, ऐसे ही आगे भी repeat होगा, ठीक है, जब ऐसे ही आगे repeat होगा, तो हम, आप लिखेगा क्या, कि 2 by 7, इसका value, तो 2 by 7 कब लिख सकते हैं, तो 2 को आगे कर लिजे, और into 1 by 7, इसको आगे क्यों किये, क्योंकि 2, 1, 2 होता है, और 7 का 7 नीचे है, तो इसको करने से ये फायदा हुआ, कि 2 का तो 2 लग देंगे, और into 1 by 7 का value उपर दिखा हुआ है, कितना, 0.142857, 142857, 142857, आगे ही है, ठीक है, तो जब आप इससे गुना करेंगे, तो गुना करने से कितना आजाएगा, आप इसको गुना कर लेजिए, कि 0.142857 को 2 से multiple करने से कितना आएगा, तो आप इतना ही से गुना किजिए, ये जो 7 है ना, इतना ही से गुना किजिए, तो 0.1428 जो repeat होता है, यहीं से ना repeat हो रहा है, बार बार, तो जो चीजे repeat होती है उसी से 2 से गुना करना है इधर छोड़ दीजे 7 को 2 से गुना करेंगे 7 2 14 हाथ में 1 5 2 10 और 11 की 1 हाथ में 1 8 2 16 और 17 की साथ हाथ में 1 2 2 4 और 1 5 4 2 8 और 2 1 2 और 0 ठीक है यह आ रहा है तो अब यह repeat होना लगेगा यानि की इसके बार हो जाएगा देख पा रहोंगे आप यानि की आपको क्या करना है जैसे हम 2 by 7 का value निकाले हैं वैसे ही आप खुद try कर सकते हैं कि हमें जरुरत पड़ा तो आगे हम कैसे करेंगे जैसे मान लिया जाए कि आगे तो question 3 by 7 का भी बोल रहा है तो आप कैसे निकालेगा यहां लिखेगा 3 by 7 3 by 7 को कैसे लिखेगा 3 into में लिख दीजेगा 1 by 7 ठीक है और 3 into 1 by 7 में लिखने के बाद इसको लिख दीजेगा 3 into और 1 by 7 का तो फैलू जानते हैं हम लोग क्या होता है तो 0.142857 142857 142857 80 से हो रहा है तो अब आपको करना क्या है कि 3 को जो repeat हो रहा है यह repeat तो यहीं तक हो रहा है तो इसको 3 से multiple कराना है तो 7 त्रिया 21 21 के हाथ एक हाथ में दू 15 त्ये 15 दू 17 की साथ हाथ में 1 28 त्ये 24 और 25 का 5 हाथ में 2 3 दूनी 6 और 2 8 और 4 त्ये 12 के 2 हाथ में 1 3 कम 3 और 1 4 और point के बाद इधर 0 अब इसका जो है आपको rake ring दिखा देना है तो इस तरीके से आप इसी का यूज करके आप आगे 4 by 7 का भी मान निकाल देजिए 5 by 7 का भी मान निकाल देजिए 6 by 7 का भी मान निकालना इसी तरीके से इस फौम में आपको answer निकालने के लिए बोला जा रहा है ठीक है चलिए अगले question के तरह बढ़ते हैं question number 3 exercise 1.3 में ही हम लोग चल रहे हैं आप खुद से भी इसका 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 वेलो निकाल लेजिएगा फिर क्या बोल रहा है question number 3 में question number 3 आप देख पा रहे होंगे कि बहुत simple है express in the form of p by q यानि कि कुछ हमें recurring वाला decimal दिया हुआ recurring decimal जिस पे बार चड़ा रहता है या recurring दिया हुआ रहता है अब हमको उसको क्या करना है p by q के रूप में change करना है p by q के form में बदलना है जैसे कि पहला सवाल क्या है पहला सवाल है 0.6 का यह तो हम तो ऐसा सिखाए हैं कि अगर कोई भी recurring वाला अगर question आए और उसको बोले कि आप इसको change करो तो इसका change करने का तरीका भी हम बताया हुए है फिलाल एक question दिखा देते हैं करके तो यहाँ पर आप कोई भी question रहेगा उसको मान लेजेगा late x बराबर 0.6 का recurring और हम इसी को लिख सकते हैं x बराबर जब 6 का recurring है तो इसका मतलब यह हुआ कि 6666 क्या हो रहा हो repeat हो रहा है जब 6666 repeat हो रहा है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि हम लोगों को 6 कितना बार आ रहा है वो हमों को पता नहीं है तो इसलिए हम 6666 इटेसी कर दिये हैं तीक है अब कितना digit के बार के उपर recurring है तो एक digit के उपर है तो इसलिए हम एक 0 देकर लिखेंगे multiply किया जाता है तो multiply by कितना तो 1 पर कितना 0 एक 0 क्यों क्योंकि एक ही डिजिट पर बार है तो यहां पर लिखेंगे 10 बोट साइड हम लोग क्या करेंगे बोट साइड मल्टिप्लाइ करेंगे तो इधर करेंगे तो 10 into x इधर करेंगे तो 10 into 0.66666 x etc अब 10 को एक से multiply करेंगे तो कितना होगा 10x और 10 को इतना से अगर multiply करेंगे तो कितना होगा 6.666666 etc अब आपको आपको यहां से रुखना है और आपको यह देखना है कि 6.6666 जो आ रहा है यह जो आ रहा है अब इसको कितना फॉर्म में तोड़े तो जो एक्स का वैलू मानत है उसको ही यहां पर रिखल देजिए 0.6666 यही नमानत है अब इस 6.6 इतना हो जाए तो only हम लोग 6 एड कर देंगे क्योंकि यह जो कितना एड किया जाएगा कि हम लोगों को टोटल 6.666666 बनने लगेगा तो आप जिसको एक्स मानते हैं यहां पर उसी को लिख लिजे और जितना घट रहा होता है आप खुद सुच लिजे कि क्या यहां पर जोड़ें कि यह बन जाए अब करना क्या है 10x is equal to आप पहले ही इतना के जगा पे कितना मान चुके हैं इतना के जगा पे x मान चुके हैं तो इसके जगा पे आप x रख लेजे पलस कितना 6 तो हम लोग जानते हैं कि x वाले एक तरफ जाता है तो 10x minus x is equal to 6 ठीक है और जब ऐ ऐसा करेंगे तो 10x में से x गया तो कितना हो गया 9 10x में से x गया तो कितना बचेगा 9x और 9x बनेगा तो यहां बचेगा 6 इसलिए x का जब value निकालेंगे तो 6 बटा में 9 और 6 बटा 9 का मतलब यह हुआ कि 3 से यह कट जाएगा 2 बार में और यह थ्री वर में, तो यही हो गया हम लोगों का P बटा Q के रूप में आंसर, यानि कि हमें चेंज करना था, P बटा Q के फॉर्म में आंसर लाना था, तो इस तरीके से हम लोग इसका आंसर कर सकते हैं, अब अगला जो दूसरा question है, दूसरा question यानि कि इसी का B नमबर सवाल ह है 0.47 का रेकरिंग only 7 का है फिर C नंबर से वाले 0.001 का रेकरिंग तो आप इसको बेलुकुल अपने से खुद से ट्राइ कर सकते हैं आप इसको एक्स मानिएगा फिर कितना से multiply करना है फिर कितना add करना है तो आप इन चीजों को खुद से भी परियास कर सकते हैं जैसा कि हम आपको दिखाए हैं और इसके पिछले वीडियो में अगर आपको ज्यादा प्राब्लेम हो तो पिछले क्लास में हम लोग सिखें हैं कि किसी भी अगर रेकरिंग वाले जो इसलिए का कीषिमल रहता है उसको हम लोग चेंज कैसे करते हैं पी बाई क्यों के फॉर्म में ठीक है चली अगले कोश्टन की तरव बढ़ते हैं को पिछे नुंबर फूर की तरफ 0.9999 दिया हुआ 0.9999 ऐसे करके दिया हुआ है सवाल अब आपको इसको बोल रहा है इसको change करना है किसमे P by Q के form में ठीकहें जब इसको आपको change करना है 0.999 को किस form में P by Q के form में तो वही तो सवाल हो गया यह इसी को हम लोग नहीं लख सकते हैं 1.99 जब रिपीट हो रहा तो 9 का ऊपर रेकरिंग कर देंगे गोजब 2.9 का रेकरिंग कर देंगे तो जैसे कि हम लोग पिछले आंप 0.6 का रेकरिंग कैसे होता है जैसे 0.6 का रेकरिंग वाला का हम लोग P बटा Q के रूप में आंसर लाए हैं वैसे ही आपको इसका परियास करना है तो यह भी वही कोश्चन हो गया बसरते यह कोश्चन नंबर 4 दे दिया गया था ठीक है तो इस कोश्चन को भी आप खुद से ह करेंगी दिएगा कि जब 0.9 का रेकरिंग है तो इसको X मानिएगा फिर कितना से मल्टिपलाई किजिए गा तो टेंथ से क्योंकी एक य्प टीजिट पर है न एक डिजिट के ऊपर रेकरिंग है तो 10 मतलब 1 और 010 मिलिक पड़िया तो 10 से मल्टिपलाई किजिएगा और मु 1 by 17 what can be the maximum number of digit in the repeating blocks of digit in the decimal expansion बोल रहा है ना पांचमा कोश्चन बहुत ही complicated question है क्योंकि इसमें बोल रहा है कि आप 1 बटा 17 दिया हुआ है अब 1 बटा 17 को आपको divide करके decimal में expansion करना है expansion का मतलब होता है कि decimal में आप बहुत decimal तक divide कीजे और फिर आपको पता चलना चाहिए कि वो किस तरह का decimal है यानि कि यहाँ पर बोल क्या रहा है कि 17 को आपको divide करना है कितना से 1 से 1 से divide करना है sorry उल्टा लिख दिए 1 में 17 से divide करना है 1 में 17 से divide करना है और आप divide करते रहिए करते रहिए करते रहिए और फिर आपको divide करने के बाद बहुत बड़ा expansion करना है पॉइंट में बहुत बड़ा आंसर लाना है और फिर आंसर लाने के बाद आपको यह बताना है कि यह किस तरह का डेशिमल है मतलब कि टर्मिनेटिंग है कि नन टर्मिनेटिंग है तो यह तो डिवाइड ने लगेगा तो जब डिवाइड ने लगेगा तो पॉइंट देंगे तो पॉइंट देंगे तो एक जिरो आएगा अभी भी डिवाइड ने लग रहा है क्योंकि 17 यह है और यह 10 है तो 10 यहां देंगे और यहां पर हम लोगों को 5 से डिवाइड करना पड़ेगा तो 85 यहां हो जाएगा और जब इसको घटाएंगे तो यहां पर घटाने के बाद कितना आजाएगा 15 अब जब 15 आएगा तो 15 अब तो डिवाइडने लगेगा तो एक पॉइंट दे दिये हैं तो एक 0 तो दे नहीं दे दिये हैं तो यहां पर कितना होगा अगर बात किया जाए तो एक सो पच्छास आ रहे ना तो सत्रह नौवा सत्रह अठ्थे आठ्वर में लगेगा फिर से तो आठ्वर डेक्ता होता है आर्टि छपन की छो हाथ में पांच 136 होगा और फिर अगर डिवाड घटाएंगे तो इस बार कितना आएगा इस बार आएगा 14 ठीक है इस बार 14 आ रहा है तो 14 आ रहा है तो फिर से एक जिरो देंगे तो जब एक जिरो देंगे तो आप देख पा रहे होंगे हाँ फिर से 8 बार में लगेगा और फिर से कितना आ रहा है 136 और फिर से डिवाइड करेंगे तो 4 अब चुकि एक बार पॉइंट दिये हैं तो हमेशा 0 बैठाना है अब 17 से ये कितना बार में लगेगा 17 दुनी 34 17 दुनी 34 से तरती है ये कामन तो 17 दुना दू बार में लगेगा कितना 34 अब इसको घटाएंगे तो कितना आएगा 6,4,10 की 0 हाथ में 1,3,1 4,1 अउनली 6 आएगा अब 6 आगया तो फिर से 1,0 बैठाएंगे क्यों क्योंकि एक पॉइंट दिये हुए है तो 17,4,68 17,1,5 तीन बार में लगेगा तो यहाँ पर हम लग दिये एक आवन ठीक है अब 6 में से 51 घटेगा तो कितना बचेगा 9, अब 9 से भी डिवाइड नहीं होगा तो हम यहाँ पर लगाएंगे 0 तो यहाँ पर हो जाएगा कितना 17,5,85 होता है न 90 में से 85 गया तो फिर से आगया 5 ठीक है अब 5 आया तो फिर से 1,0 देंगे तो 17,2,34 17,3 यह कावन तो फिर से 2 बार में लगा कितना आया 34, तो 34 से अब घटाएंगे तो कितना आएगा 16 आएगा अब 16 आगया तो एक और 0 देना है तो अब 17 17,6,39 यहनिकि 9 बार में लगेगा 9 बार में कितने हो गये 153 अब 153 हो गये तो फिर कितना रिमेंडर बच रहे अब कि बार रिमेंडर बच रहे 7 ठीक है क्योंकि 7 तो अब फिर से 1,0 देंगे तो कितना बन रहे अब सतर बन रहे तो एक बार औरा डिवाइड करेंगे तो 17-4 कैसे से 17 को एक बार में से डिवायड करेंगे तो कितना बन रहे 17 को एक से डिवड करेंगे तो 17 और फिर कितना आ रहा है यहां पर 3 जब 3 आ रहा है तो 1-0 और देंगे तो 17 दोना 34 तो 17 से एक बार में फिर लगाएंगे तो 17 से एक बार में लगाएंगे तो इस बार कितना बनेगा 17 में 13 बच रहा है और 13 बच रहा है तो 13 में फिर से हम लोग 10 देंगे आप देख पा रहे होंगे यहां से 10 और देंगे तो अब कितना बार में लगेगा तो 177 बार में लगेगा यहां ठीक है कितना हो जाएगा यहां पर 119 और जब 119 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा 11 बचेगा ठीक है और 11 बचेगा तो आप देख पा रहे होंगे फिर से 10 दे सकता है तो 10 देंगे तो 175,85, 176 कितना होता है तो 102 होता है न तो 102 कितना बार में 6 बार में लगाएगा तो यहां हो जाएगा 102 अब डिवाइड किजेगा तो कितना आ रहे है एट ठीक है तो आप यहां से डिवाइड करते जाएगा करते जाएगा एक पेज तक आपको डिवाइड क करने के बाद आपको क्या मिल रहा है जरह देखिए जीरो पॉइंट कुछ नहीं तो जीरो पॉइंट लिखेंगे जीरो फाइव एट एट टू थ्री फाइव टू नाइन यानि कि यह सबसे पहला बात तो आगे आते जाएगा डिवाइड करते क्योंकि यहां पर रिमेंडर नन रिपीटिंग यानि कि कभी यह रिपीटिंग नहीं होगा क्यों क्योंकि रिमेंडर जीरो नहीं आएगा नन रिपीटिंग एड नन टर्मिनेटिंग डेसिमल ठीक है तो यह कोश्चन था जो बोल रहा था कि आप 1 वाई 17 को डिवाइड किजे और आप यह बताईए कि यह किस तरह का मतलब डेसिमल है तो आप यहां से देख पार होंगे आज हम लोग जो कोश्चन डिसकस किये वो कोश्चन नमबर 5 तक के डिसकस किये एकसरसाइज 1.3 का ठीक है तो अगले दिन हम लोग 1.3 के आगे कोश्चन नमबर 6 ते डिसकस करेंगे मैत में तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद